अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आज मैं आपके साथ झींगे के पुलाव की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जो कि बहुत ही इजी रेसिपी है और बहुत ज़बरदस्त बनता है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो क्योंकि यहाँ पे मैं झींगे का पुलाव कुकर में बना रही हूँ, तो यहाँ पे मैंने कुकर ले लिया है। इसमें हम डालेंगे तीन बड़े चम्मच तेल। तेल अच्छा गर्म हो जाए तो इसमें हमें डाल देना है एक चम्मच ज़ीरा। साथ में ही हम इसमें कुछ और गर्म मसाले डालेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने ले लिया है एक बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची, दो दालचीनी के टुकड़े, दो तेज़पत्ता। सभी गर्म मसालों को हम तेल में अच्छी तरीके से क्रैकल होने देंगे ताकि इसकी जो खुशबू है वो तेल में आ जाए। इसके बाद हमें इसमें डाल देना है प्याज। तो ये मैंने दो मीडियम साइज़ की प्याज ली है जिसे मैंने रफली कट किया है। प्याज डालने के बाद यहाँ पे हमें प्याज को बिल्कुल हल्का हल्का सा ब्राउन होने तक भूनना है, ज़्यादा इसे नहीं पकाना है। तो देखिए बस इस तरीके का कलर आ जाए तो यहाँ पे हमें डाल देना है हरी मटर। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपको नहीं डालना तो यहाँ पे आप हरी मटर को स्किप कर सकते हैं। इसके बाद साथ में ही मैं यहाँ पे डाल दूँगी तीन आलू। तीन आलू मैंने लिए और जिसे मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया। आलू डालने के बाद अब हम यहाँ पे आलू को बिल्कुल अच्छी तरीके से भूनेंगे ताकि ये अच्छा सा ब्राउन हो जाए और साथ में ही यहाँ पे हमारी हरी मटर है वो भी पक जाएगी। तो देखिए आलू जो है वो हल्के हल्के से यहाँ पे हमने ब्राउन कर लिए हैं। अब मेन चीज़ हम डालेंगे, तो यहाँ पे हम झींगे का पुलाव बना रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने छोटे झींगे ले लिए हैं, आप अपनी मर्ज़ी का यहाँ पे कोई भी झींगा ले सकते हैं। इसे मैंने बिल्कुल अच्छी तरीके से धो लिया। झींगे डालने के बाद इसकी स्मेल को ख़त्म करने के लिए अब हम यहाँ पे डालेंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और साथ में ही हम यहाँ पे डाल देंगे हरी मिर्च। तो यहाँ पे मैंने सात से आठ हरी मिर्च को बिल्कुल पीस लिया है, देखिए बारीक सा। आप यहाँ पे अगर नहीं पीसना चाहते तो हरी मिर्च को यहाँ पे आप बीच से कट करके भी डाल सकते हैं। हरी मिर्च डालने के बाद अब हम यहाँ पे बिल्कुल अच्छी तरीके से झींगे को भून लेंगे ताकि इसकी स्मेल जो है वो बिल्कुल अच्छी तरीके से निकल जाए। तो देखिए यहाँ पे मैंने झींगे को बिल्कुल अच्छी तरीके से भून लिया है। तीन से चार मिनट के लिए मैंने इसे मीडियम फ्लेम पर अच्छे से भून लिया। अब साथ में ही यहाँ पे मैं डाल दूँगी दो मीडियम साइज़ के टमाटर। टमाटर डालने के बाद यहाँ पे हमें टमाटर को मिक्स कर देना है और अब हम यहाँ पे टमाटर को पकने के लिए रख देंगे ताकि टमाटर जो है वो सॉफ्ट हो जाए। तो चलिए इसे कवर करके दो मिनट के लिए रख देंगे मीडियम फ्लेम पर।
तो देखिए बस यहाँ पे मैंने दो से तीन मिनट के लिए पकाया है और टमाटर बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका है, आप देख सकते हैं। चलिए अब इसमें हम ऐड कर लेते हैं कुछ मसाले। तो यहाँ पे मैंने मसालों में ले लिया है एक चम्मच हल्दी पाउडर, साथ में ही हम यहाँ पे डाल देंगे दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर। तो तीखा आप अपने हिसाब से डालिए क्योंकि हमने हरी मिर्च का पेस्ट भी ऐड किया है। और यहाँ पे देखिए मैंने डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर लिया है। तो बस इतने मसाले हम इसमें डालेंगे और सभी मसालों को हम बिल्कुल अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और इसे थोड़ी देर के लिए हम पकने देंगे। तो देखिए यहाँ पे जो है मसाले पक चुके हैं। अब इसमें हम डालेंगे चावल। तो यहाँ पे मैंने दो ग्लास चावल लिया है। तो दो ग्लास चावल के हिसाब से यहाँ पे मैं पानी डालूँगी ढाई ग्लास, क्योंकि हम यहाँ पे कुकर में बना रहे हैं तो ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं है। तो दो ग्लास यहाँ पे चावल में यहाँ पे हम डाल देंगे बस ढाई ग्लास पानी। पानी डालने के बाद अब अपने टेस्ट के हिसाब से यहाँ पे आपको डाल देना है नमक। तो चलिए नमक डाल लेते हैं हम इसमें। अब सभी चीज़ों को मिक्स करके हमें यहाँ पे इसे हाई फ्लेम पर पकने देना है जब तक अच्छी तरीके से बॉईल ना हो जाए। तो देखिए यहाँ पे पानी जो है वो बॉईल हो गया है बिल्कुल अच्छी तरीके से। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से होना चाहिए, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा सा पानी रह जाएगा, तब तक हमें यहाँ पे इसे पकाना है। तो अब इस पॉइंट पर हम यहाँ पे कुकर का ढक्कन लगाएंगे और इसे बिल्कुल लो फ्लेम पर रख देंगे हम 10 मिनट के लिए और 10 मिनट में ही ये पुलाव जो है हमारा रेडी हो जाएगा। तो 10 मिनट तक मैंने इसे लो फ्लेम पर रहने दिया और उसके बाद मैंने कुकर का ढक्कन नहीं खोला है। इसका पूरा प्रेशर अपने आप रिलीज़ होने देना है। इसके बाद ये देखिए हमारा जो पुलाव है वो रेडी हो चुका है। बिल्कुल खिला खिला यहाँ पे चावल बनता है। पानी का मेजरमेंट बिल्कुल परफेक्ट रहता है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही ज़बरदस्त बनती है और बहुत ईजी रेसिपी है। रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए ताकि मेरी सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thanks for watching.